पंजाब से हरदीब सिंग जी हमारे साथ स्वागत है आपका हलो जी बोलिए नमसकार हां हकीम साथ बात करने जी जी हरदीब जी आदाब बता ये क्या सवाब आदाब आदाब मैं ठासी बश्टा हो जी 88 तो मेरे कुछ तकलीव साथ मैंने श्या कोई भगाई कि आप से मेरे गुटनों में फर्फ है ठीफ है काफी फर्फ है कितने दिन से ले रहे हैं और मैंजे में एक भीना होगें अच्छा और क्या सवाल है और दूसरा बात ही है कि मेरे खाना जो खाता हूना वो में दे पड़ा रहता है हाज में नहीं होता है और चार पाने दिन लो लेडल अपी नहीं और द्वाई की बखार ले जो नहीं होती है द्वाई खाने के आए जी ये इस साल हो गया ऐसे होना शुरू होगी अर्दीब जी बास की उमर तक हाजी एज बता दीजे मैं दूसरा नुसका भी एट खतम होने से पहले आपको पूर लाब दे सकता है अब दूसरा नुसका सुन लीजे आपकी एज बहुत है लिख लीजे आराम से मैं बताता हूं देखिए ये भी ऐसा ही है कि आप इसे अगर खुद बना लेंगे और असली ले लेंगे तो आपको फायदा मुम्किन है आप सौंफ दो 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 में नमकीन नहीं होता असली लेना आपकी जमेंदारी है, इनको पाौडर बनाए है और आदे से एक एक चमच सुबाशाम खा सकते हैं, खाने से पहले भी खा सकते हैं, खाने के बाद हैं, और पांच बार गरम पानी जरूर पिया करें, अगर आप चाहते हैं कि आप हमेशा सेहत मन्द रहें तो पांच बार गरम पानी पीना आपकी जिम्मेदारी है, मैं भी पीता हूँ, बहुत फायदा होता है, बुढ़ा पे में भी आदमी जवान रहता है, ये कैसा निसका है, जो बिल्कुल मुफ्त का है, आप इस्तिमाल कर स अगले कॉलर भुपाल से हैं, अर्फा, स्वागत है आपका, हाँ, नमस्कार, नमस्ते, हाँ, मैं रहा को गवासिम साफ से बात करना है, जी जी बताईए, मैं सुन रहा हूँ, मैं रहा को है न, जटियवाय है साव, और गुतने है, गुतने में बिल्कुल चलने की निए बन लिए जरूर चलेगा आपका पैर, दो तीन बातों ख्यार लगें, तो ऐसे सब लोग, चाहे वो डॉक्टर कहता हो, अपरेशन होगा, चाहे वो पानी निकालें, कभी पानी डालते हैं, कभी इंजेक्शन लगाते हैं, कभी इंजेक्शन निकालते हैं, लिए आप थोड़ा गौन सिया अगर मिल जाए, असली, असली लेना शर्त है, असली मिलेगा तो आपको फाइदा मुम्किन है, काला गौन जैसे कड़वा बहुत होता है, और नकली भी बहुत मिलता है, असली लेना आपकी जम्मेदारी, आदा आदा ग्राम खाएं, सुबा शाम, पानी से, बग अगर ये नकली मिले तो बिलकुर नहीं लेना, तो फिर आप कैप्सूल टी केर, टी फोर टाइगर, सुबा शाम में किकलिया करें, और अगर एक महीने में भी फाइदा हो जाए, तो तीन चार महीने यूज करें, आप मेरी उमीद में चल सकते हैं, चले, पंच कुला से अग एक मेरी बेटे के लिए और 임गे के लिए, मेरा बेटा ना जी छिए से ओगॉज के दोनों कान। में इच्छान हो गया हैं, दो महीने से हैं, और इसके कान में से एक आपमे से आप मेदा बिल्कुरिय जैसे मेरे मैल धे महीं होती ह, तो निकला और एक बार एक और इस हम दवाई भी दिलवा रहे हैं लेकिन कोई आराम नहीं है कुजली भी होती है कान में और कहीं बारता ऐसे बोलता है कि बिल्कुल बंद हो जाती है दूसरा सवाल दूसरा मेरी हस्बेंट के लिए है जी उनकी एज है 33 ठेक है हां जी उनको एक तो यूरियासेट की प्रॉब्लम है और एक बीपी बहुत बढ़ा रहता है उनका और एक लीवर बढ़ा हुआ है ठेक इसकी प्रॉब्लम है और रात को नेंद भी नहीं आती उनको बहुत ही कम सोचे है दिन में नेंद आती है कभी भी नेंद आ जाती है उनको दिन में ये प्रॉब्लम बहुत है ठीक जब बच्चे की रिपोर्स जो आपने कराई होंगी वो मैं देखना चाहूँगा हमारे हेल्पराई नेंबर से वार्टसप लेके उनकी रिपोर्स हमेसे कर दें तो हम इनके लिए कुछ कर पाएंगे बच्चे के लिए और बहुत चोटा बच्चा इसलिए मैं बगएर रिपोर्ट देखे कुछ मैं अपना मश्वरा नहीं दे पाऊंगा आपके हजबन के लिए एक नस्खा बड़ा अच्छा है अगर आप उन्हें चार पाँच महीने लगा तार दें देखे अलसी आपके किचन में होती है या बजार से ले ना सस्ती आती अलसी इसको थोड़ा सा भून के इसको पॉडर बना दें और एक आता है नमक जैतून जैतून का नमक कहते हैं या रसाइन जैतून कहते हैं ये देखने में नमक जैसा होता है और एस्टेक जैतून इंगलिश में कहते हैं जैतून का एस्टेक और नमकीन नहीं होता ये देखने में नमक जैसा होता है तो एक चमच अलसी जो आपने हलका सा भून कर पौडर बना ली है एक चमस सुबा खिलाएं और इसमें दो चुटकी ये नमक मिला कर खिलाएं सुबा और शाम खिलाना है और ये मैटेरिल खतम होते होते आपके पती को फाइदा मुम्किन है जैपुर से अगले कॉलर कमला सकसेना जी स्वागत है आपका नमस्ते मेड़ा नमस्कार नमस्ते राफ्ता जी कमला जी आदाव राफ्ता मैं जैपुर पे बोल लहीं मेरे बेटी की उमर चाली साल है उसके ना लेवर पे पेटे और पाइस की भी शिकायट हो रही है चीके अजी की एक ऐसा भी नस्का है जो पाइस और लेवर एसिडिटी कब्स और किड्नी की भी मरमत करता है यह नस्का इस तरह है के साफ आमला धनिया साफ आमला धनिया मेथी दो-दो-सु ग्राम लें और नमक जैतून आता है जो देखने में नमक जैसा होता है इसे रसायन जैतून भी कहते हैं इसको देर सु ग्राम इन सब चीज़ों में मिला है और पाउडर बना के एक चम्मश सुबा एक चम्मश शाम पानी के साथ खिलाएं आपके बच्चे की दोनों परिशानियां ठीक होना मुम्किन है पंजाब से नेक्स्ट कॉलर जस्वीर गुपता जी स्वागत है आपका नमस्कार जी नमस्कार जी गुपता साथ आदावर बताई आदावर सर ऐसा है कि एक पेशेंट है उसकी उमर है 78 उसकी दर दरती है गोडे में गोडा खराब है डाक्टर बहुता है गोडा बदलना पड़ेगा जी चीके दिखिए किसी भी ऑप्रेशन से पहले युनानी जरूर कोशिश किया करें और इसके नतीजे बहुत अच्छे हैं और 78 में कोई भी ऑप्रेशन काम्याब होना मुमकिन नहीं है तो ऑप्रेशन अगर काम्याब भी हो जाए तो मैंने ऑप्रेशन जदा मरीजों को कभी खुश नहीं देखा चलते वें नहीं देखा ऐसी बहुत सी बड़ी बड़ी मिसाले हैं तो या तो देखिए कैपसूल टी केर टी फॉट टाइगर कैपसूल टी केर सुबा शाम दें और वेस्टन टॉयलेट का इस्तमाल करें वो ऐसे कुरसी वाले बातरूम का और तोड़ा सबर करें देखिए ये इलाज पांच या दस दिन के बाद फाइदा शुरू करता है किसी को पांच दिन बाद किसी को दस दिन बाद लेकिन एक महिने में इत्मिनान हो जाता है और पांच शे महिने में दवाएं भी छूट जाती हैं और आदमी की जिन्दगी आसान हो जाती है इतना अगर सहियम रखते हैं आपके मरीज तो ये इस्तमाल कराएं आपको फाइदा मुम्किन है पानिपत्से नेक्स्ट कॉलर हरमीश स्वागत है आपका नमस्कार जी नमस्कार मैं पानिपत्से में स्रुन रहा हूं मेरी माता जी की एज है सब्सक्तर साल ठीक है उनको गाल ब्लेड में और सी बीडी में तोन हो गया था एक संपर ने तो अमने अल बनेड रहा है तो छो जो स्टोन ठाव नहीं निकला चीक दरने है वो लोग जो अपनी सशषटतर साल उमर की माता की परवा करते हैं आपसे भगवान बहुत कुछ होता होगा ऐसे सब लोगों से जो अपने वुज़ूर्गों का इतना खैर रखते है और एक दवा मैं बताता हूँ वो आप सुबा शाम माता जी को खाने से पहले भी दे सकते हैं बाद में भी उसका नाम है कैपसूल P-Care P-4 पटना कैपसूल P-Care सुबा शाम एक एक कैपसूल खिलाएं आपकी माता का ठीक होना मुम्किन है अगले कॉलर राकेश जी दिल्ली से स्वागत है आपका नमस्कार जी नमस्कार बताइए सवाल करेए हकीम जी से बात करनी थी अदावर साब बताएए क्या सेवा में दिल्ली आदावर साब बताएए हकीम जी मैंने आपकी गौनसिया मंगाई वो तो मुझे फैदा कर रही है और मुझे प्रॉब्लम आ रही है मेरे एक कबज रहती है और पिशाब बहुत देर में आता है रुक कर आता है देखिए गौनसिया तो अपने खतम होने से पहले आपको रोबूत कर सकती है वेस्टन टॉयलेट का प्रियोग करें ऐसे कुर्सी वाले का तो जल्दी फायदा होगा नहीं तो देर लग सकती है अच्छा इसका भी एक नस्खा लिख लीज़े ये भी बहुत कीमती है और कामयाब की मनजिल नचू रहा है लोग इसे लेते हैं और अपने खब्स के रोग बवसीर का रोग, लीवर का रोग पिशाब का रोग पिशाब पुश्किल से आना बार बार आना इन्फेक्शन होना तो इन सब में काम आता है बहुत कामयाब नस्खा मेरी नजर में मेरे जीवन में ये जो अनुभव है वो आप से शेयर कर लेता हूँ देखे, साउफ दो सो ग्राम मेती दो सो ग्राम आमला दो सो ग्राम और आमला दो सो ग्राम और धनिया दो सो ग्राम सब चीज़े दो दो सो ग्राम यानि आट सो ग्राम हो गई अब डेड़ या दो सो ग्राम इसमें नमक जैतून जैतून का रसायन को नमक जैतून आसान भाशा में कहते हैं यह देट सो गिराम इसमें मिला दें और पाउडर बनाए घर पर कोई भी चीज पशी पिसाज ना लाएं एक चमस सुबा एक चमस शाम का हैं पानी के साथ पानी खूब पिया करें पांच बार गरम पानी पीरिया करें यह भी एक अच्छा इलाज है तो आपका यह रोग भी ठ मेरी उमर 65 साल है ठीक है मिले को शुगर रखती है कब से है मैम इलको 10 साल होगा है आपकी एज क्या है 65 साल ठीक है दस साल से देखिए शुगर का रोग जिसको हो गया तो हो गया अगर शुरू महीं दवाएं ले ली जाएं युनानी तो ठीक भी हो सकता है लेकिन पता चलती अब काफी वक्त हो चुका है और इसमें परिशानी यह है कि दवाएं बढ़ती जाती है शुगर फिर भी बढ़ती है लेकिन एक नस्खा ऐसा भी है जो आपकी शुगर को इस्तिर रखता है लेना पड़ेगा आपको वो भी दवाएं जो आप लेती हैं और जो मैं बता रहा पानी में मिलाकर खाने के बाद पी लिया करें बहुत सारे फाइदे इसके हैं एक शुगर को इस्तिर रखता है एक शुगर की दवाओं से होने वाले नुक्सानात जिसमें किड्नी खराब होना उसको नहीं होने देता लीवर पर असर होना उसको नहीं होने देता पेट का ब का दोरा पढ़ सकता है या फालिज हो सकता है दिमाग का दोरा पढ़ सकता है ये उनको नहीं होने देता और कॉलिस्टॉल को जरूरत की तरफ ले आता है जरूरत के मताबिक ले आता है और ब्रेट पेशर की खबर रखता है हार्ट ब्लॉकिज को खोलता है ये आप लिया करें तमाम शूवर वाले इसलिए लें कि उनको दोबारा सिहत की जिन्दगी गुजार सकें और वो लोग इसलिए लें जो रोगी नहीं ताकि उनको ये सब रोग उनको कभी नहों